जोजन मेरी सरण है ताका हूं मैं दासे गेल गेल लागया फिरूं जब तक धरती आकासे जोँ बच्छागव की नजर में योँ साई कूं संते बगतों के पीछे फिरेयू भगत वचल भगवन ते परमपुजे कवीर परमिश्वर ये भगत वचल भगवन है अब उन्हीं आत्माव मैं से एक आत्मा मुसल्मान घर में जनम हुआ उसका राभिया नाम था उसका राभी अब परमात्मा किसे द्यालू है जैसे आपको बहुत बार वेदों के परकरन दिखाए है रगवेद मंदल नमबर नो सुक्त नमबर 86 के मंतर 26 में रगवेद मंदल नमबर नो सुक्त 82 के मंतर 1,2,3 में रगवेद मंदल नमबर 9 सुक्त 96 के मंतर 16 से 20 में रगवेद मंदल नमबर 9 सुक्त 1 मंतर 8 और 9 में रेगवेद मंडल नमबर नौ सुक्त बीस मंतर एक में और भी अनिकों स्थानों पर समयाने पर मालकी दया होगी इन वेदों का एक अच्छी तरह से जो अन्वाद किया जाएगा तो वेदों में भी लीला लिखी है वगवान ऐसी लीला करता है वो परमक्सर बर्मपूर्ण परमात्मा है वो उपर रहता सतलोक में सचखंड में और वहां से गती करके आता से स्रीर और वो तीन परकार से स्रीर दारक है तीन परकार के स्रीरों से सभी का धारन पोशन करता है स सत लोग के अंदर सथिर है जिसमें क्रोड सुरिय क्रोड चंदर्मा मिला दे एक रोम कुप की इतनी रोसनी है मनुस सद्रिशे है और दूसरी टाइप का जो सरीर मालिक धारन करते हैं नौजात से सू का रूप धारन करके परगट होते हैं किसी तलाब के उपर जल पर इसलिए उसको नारान बोलते हैं वो निर्धारित का रही होता परमात्मा का किसी संसकारी हंस वहां से कोई उठा ले जाते हैं और फिर उस परमात्मा की परवरिस की डिला एक कवारी गायों से होती है वो कवारी गायों का दूद पीते हैं और नहीं पीते हैं और वो परमात्मा वहा पर्मात्मा सुम्भी कहते हैं गोता मारू स्वर्ग में जा पैठू पाता ले कहे कबीर ढूंडता फिरू अपने हीरे मुतीलाले ये खुद बगवान भी कहते हैं और जिन को पर्मात्मा मिले वो भी है बताते हैं जैसे आदन ये नानक साहिब जी को मिले बेई नदी पर पुरसाय कवीर देव जी और उनको बेई नदी से अंतर ध्यान करके सच्खंड में लेकर गए फिर वापस सोड़ा सत लोक से उन्होंने आते ही नोकरी ट्याग दी एक नवाब के हाँ नोकरी करते थे और फिर परमात्मा की खोज में बनारस पहुंचे और जहां देखा था उसी सकल में और उसी रूप में मुझो लाय का काम कर रहे हैं बनारस में कास्ची में वहाँ जब जा कर देखा और सच्मुच ये तो वह परमात्मा है जो मुझे सच्खंड लेकर गया था सत लोक में देखा था तब कहा था फाई सुरत मलुकी वेस एठग वाड़ा ठगी द निरू के पूतर ने वगवान बताव है अब कहने का भाव ये है कि जो लीला वेदों में लिखी है कि वो परमात्मा सत लोक से चल कर आता है और यहां पर ठ्वी पर पर गट होता है अच्छी आत्माओं को जाजा कर मिलता है आदनिय मलुकदास जी को मिले आदनिय दादू स जी को मिले आदनिय गी सादास जी को मिले गाओं खेकड़ा जिला मेरट उत्तर पर देश में आदनिय गरीबदास जी को मिले गाओं छुडाने जिला जल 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 हरियाना कर और गरीबदास जीन कहा था कि सर्व कलासतकुर साइब की अरियाए अरियाने नू तुम कहते हो जाब था और सबत बोले गे हरियाई हरियाने नो परमातमा के वचन से यो अलग अकुसेतर हरियाना बन गया निए तो आदज अब अधार से परमातमा उस लड़की को मिले राबिया को जा करके बारा तेरा वर्स की लड़की थी खेतों से उचारा लेकर आ रही थी पर मातमा वहाँ कुए पर बैठ गे लड़की भी बैठ गी क्योंकि पिछली आत्मा जो होती है कहते हैं सादू दरसन राम का और मुख पैब सैसु हाग है दरसुनी को होते हैं जिनके पूरन भाग है कबीरा सादू दरसन का साइब आवयाद वह समय लेखे में बाकी का समय बरबाद अब आत्मा सादू संत को देख कर बड़ी खुस होती है कि बगवान इन संतों के रूप में आता है वह लड़की बैठगी परमात्मा के तरफ देख कर एक दम आसक ऐसी होगी खिचाओ सा बना कि तो मात्मा है कोई तो उससे परसन किया कि आप कौन हो कहा से आये हो तो परमात्मा ने कहा बेटी मैं अल्लाहु अकबर हूँ अब लड़की ने सुचा अल्लाहु अकबर है आप सचमुच हाँ मैं बेटी मैं खुद खुदा हूँ तो कहने लगे आप यहां किसलिए आये हो कि मैं आपके लिए आया हूँ बेटी आप साधना गलत कर रहे हो आप सथ साधना कीजिए अब जो मुस्लमान धर्म के अंदर साधनाए करते हो यह साधनाए पाप की है मास खाते हो तुम इद बकरीद मनाते हो यह साधनाए अच्छी नहीं है तुमारी वो कहने लेजी हम निमाज करते है निम्हाज तो अच्छी बात है, वो तो प्रार्षणह परुबू की लेकिन करती किस की हो? अब किसी की appliकेशन लिखकर चल पड़े नाम अगले गालिका नहीं, कि किसको देनी है किसे डीसी को देनी है या कमिसिनर को देनी ही, नाम की तक लिखेनी साब लिख दिया उपर अल्ला को हो साब को हो तो कौन सुनेगा तुरी अपली के सिन्न या नमाज तुम करते भी हो तो तुम किसके नाम भेज रहे हो ये क्यो तो बेचून अल्ला है बेचून है फिर तुम है क्या मदद करेगा बेचुन्ने है ते निराकार है तो लड़की वो तो मालिक की सामने इस अज्ञान का कहा ठीकाना है लड़की बहुत परभावित हुई कहा बेटा तो मा सग जनम होगे बटकत्याने अब पिछले जनम मुनुस थे तो अब मनुस होगे अगले जनम में बक्ती ठीक ना होई तो बन जाओगे या मुनस भी बन गे तो ये प्रोसीडर फिर सुरू तुम्हारा ये कोई एंड है इसका तो बेटी बहुत पर भावित हुई और उसने कहा बगवन फिर क्या करूँ कि बेटी उपदेश ले मेरे से और बक्ती कर डटक है हमने बजन क्या करे कहने लगे जी ये स मिटी नहीं खाना जो मुले जी वो कंपलसरी कर देते हैं नमाज भी करनी होती है कि नमाज भी कर लेना लेकिन ठेक मत्था अपना यो मंतर करती रही है बैस होगे नमाज मुला जी ठीक है तो उस लड़की ने उपदेश ले लिया मालक उपदेश देकर चले गए इतनी प्र गरवालों ने क्या किया भी लड़की युवा होगी विसकी साधी तारी करो लड़की ने गरवालों से कह जिया कि मैं विवहा नहीं करूँगी और मुसल्मान द्रम में एक वी सेस्ता है कि लड़की को बठा जेंगे पहले और लड़की से पूछते हैं कि बेटी तुझे य मारी इज़त का सवाल है और यू है ऐसे हैं सो कुछ कागो बली मैं नहीं साधी करानी अब घणा चिंतित हो गया मात्पिता का अन्छूट गया लोक लाज के कारण तो लड़की को अपने आपको प्रेर ना हुई सोचा उसने के चलो देखी जाएगी माबाप कहते हैं विव हो गया एक बहुत अच्छे नेग विखती थैं अच्छा अधिकारी था अफसर था उससे उस बेटी का ब्या हो गया मुसल्मान के तो वहां जाते हैं उसने अपने पती से कह दिया जी बात सुनो मेरी मैंने एक परतिग्या कर रखी है अपने गुरू जी की किसम खाके मैं सं मेरा फाइनल फैसला है तब उस सोच गया भी ये बात क्या बनी के लिगा बात बता फिर आपने निकाह स्विकार क्यों किया था बना कर देते कोई पर प्रैसर थोड़ा ही था उसने बता जिया कि ऐसे ऐसे मेरे माता पिता लोकलाज के कारण बहुत परिसान हो गे थे और मैं ने इसलिए लिकाह मनजूर कर लिया कि ये तो सांत रहे आगे मैं आप से अरज कर लूँगी ये सोच कर आए थी वापकी मर्जी मेरी अरजी मनजूर करो या ना करो तो बुद इमान समझदार द्यालो विक्टी था वो मुसलमान उसने एक सोचा भी मैं क्यों इसके बादा क को लोकलाज से ड्र था तो हमारा भी या समाज है आप रहोगी मेरी पतनी के रूप में संसार की दरिश्टी में और मेरे लिए होगी मेरी बहन के तुले तेरे अलग से मकान बना दूँगा उसमा अपनी बक्ती करना है लेकिन घर से बार नहीं जाने दूँगा हमारी भी इज़त है कि देतों कि में वहाँ जाओंगी फलान करूंगी कहीं और नहीं जाने दूँगा किसी संट बगत के पास जवाब किया गया अब उस लड़की ने चार वरस तो साधना वो की जो परमातमा ने बता रहा की थी फिर वहां आने लगे जो अलग से उसका कमरा बना दि या मुसलमानों में कई कई साधिया हो जाती है तो वहां आसपलोस की और भी बगतनी जो मुसलमान वरक की थी दर्ब की वो आने लगे वो कहने लगी बता तो कुछ भी ना करती या कोई बात हुई यानि कुछ दिन में वो परमातमा वाला गया नट गया वो लोक वेद फिर स प्दास वरस की योगी पचाज वरस की आई यो जब होगी तो उसने अपने पती से कहा कि आपकी आग्या हो तो मैं मक्का जाना चाहती हूं हज करने के लिए और हज करना कंपल्सरी होता है मงसलमान दिर्म में वो ये मानते हैं जिसने हज कर ली ओ सुर्ग का वासी हो जाता है उसको लाव होता है तो सभी बुढ़े बुदर्गों को हज अवस्य करवाते हैं उसके पती ने एक सोचा को भी मैंने देख लिया इसको 30-35 वरस हो गए मैंने कोई भी ऐसा इसका आचरण नहीं देखा इसलिए उसने उसको अलाउड कर जिया कि आप जा सकते हो और कहो तो मैं आपके लिए कोई उट की विश्था कर दूँ सवारी की राबिया ने का नहीं मैं पैदल जाओंगी जैसा हमारी सोच है कि पैदल जाने तक अनलाब होगा अब वो चल पड़ी क्योंकि काफी विक्ती जाते थे पैदल जाते थे लारा लग जाता था लाइन लग जाती थी तो वो लड़की भी चल पड़ी अब वो जा रही थी चलते चलते रुष्टे में रेगिस्तान में एक कुवा था, कुवे के पास एक कुटिया पैसी थी, बहुत पैसी थी, उसके छोटे छोटे नौजात बच्चे थे, दूर एक साइड में रखे वे थे, बैठे थे, आँखें भी नहीं खुली थी उनकी, और वो बहुत पैसी थी, और कभी तो राबिया के प्चर्णों की तरफ आ रही है, पिर भाग कर कुवे में झांख रही है, अब राबिया उसकी बासा समझगी कि इसको प्यास लगी है, कुवे पर देखा तो हcker वहां कोई बाल्टी नहीं, कोई रस्सा नहीं, आसपास कोई गाउं नहीं, कोई और विक्ती, पास पास नजर नहीं आ रहा जहां से कोई साधन मांग लाओं अब उस लड़की ने आव देख्या ना ताव देख्या अपने बाल पाड़े लुम्बे लुम्बे बाल थे वो बाल पाड़े नो एक एक बाल फटा फट सारे बाल पाड़े का रेकरसी बनाई ये हैं मुसलमान य Surprise बनाई ये मुसलमान नहीं है वह लड़की थी मुसलमान कहते दया ना दरवेश का साई जिसके दया नहीं वो बगत की साथ लंबी लंबी इतनी लंबी रसी बांटी अपने बाड़ां थे बहुत नीचे ड़ल होते थे और अपने वस्तर निकालकर पहले मोटे भोटे पढ़ गी, साथ की साथ पी जा वे, तो कुटिया को पानी से छकाया, और अपना जो लोवान होगी थी, वो कपड़े ऐसे अपने कपड़ों से पहुँचके उनको धो धाके सुका धाड जूडके ऐसे और पैन लिए और पैन के चलने की त्यारी की थी मक्का में कहते हैं वो मक्का वाली बिल्डिंग एज़िटी जूटके और वहां आखडी हुई उस कुवे के साथ में जैसे से उठा और उसमें सारे यात्री उसके मजजिद ने जा रहे थे मात थम उठा टेके दे वो सारे उसके अंदर और वहां मक्का है निस्थान पर वहां सारे देखें कीट गया हो हमारा मक्का तो फिर कुछ देर के बाद वो विमान की तरह वापस जाकर वहीं सतापित हो गया का इसके लिए वहां पहुंच गया अपने आत्मों ये समझना कि जैसे दास आपको बता रहा था कि पहले जो भी हमें सुख होता था या कोई गर्मा ऐसी आच्छी गठना होती थी तो हम ये सोचा करते थे जो साधना हम कर रहे हैं इसी से हुआ हमारा और ये थी पिछले पन उन पनों से उसके अंदर दया हुई दया से उसमें इतनी हिमत आई कि बाल पाड़ तूं पाड़ के दिखाओ चार बाला पता लग जा तो पिछले संसकार से इसना पर बलकिया करय कर आवसाईया मन में लेर उठा दाद दूसर दरजीव के आप बगलो जा उसके बाद वो तो अधर तो परसंसा की पातर बन गी सब जो के गुणगाओं में अगला जनम उसका एक बनसुरी नाम की लड़की का हुआ बनसुरी नाम की लड़की का और उसने फिर इतने राग आए यानि वो डांस डूंस करने वाली जो ही होती ना लड़कियां उसका जनम हो गया लेकिन आज था बगवान की फिर भी तो वो मक्का में गई है और उसने ये सुना था कि अभी मक्का में जिसकी मरत्यू हो जाती है वासी दी बिस्त चली जाती है सुर्ग में अब पिछल संसकार परमात्मा की बक्ति कर रखी चैर वर्स वो अंगडाई ले रहे थे उसमें इतनी हिम्मत आए थी उस लड़की ने क्या क्या किया कि मक्का में अपनी गरदन काट दी अक्मोकस्त चाहिए पचास-पचपण साल की हुमर होगी थी कि मोकस्त ये हमें अर मक्का में कहते मर जाता वहां का लोक वे दंत कता है कि मक्के में जो मर जाता सीधा भेष्ट जाता है तो उसने वह इंगरदन काट दी और सब नहीं हो गया बनसुरी तो गई सुरग में बनसुरी शीदी गई सुरग में क्योंकि मक्का में उसने अपने कुर्बानी दे दी तो मुस्लमान इसको कहते हैं जो अपने कुर्बानी दे बक्रियां के बुल काट वह कुर्बानी है वह तो कुर्बानी ले रहे हो तुम तुम तो फोन पी रहे हो दूसरों का ऐसे ही हिंदू लोग करते हैं बक्रे चड़ाते हैं माता के माता वा बक्रे खावेगी काद्जू खावेगी किसमिस खावेगी वा तो दिले भी खावेगी इस गंद ने कुण खावे आप पे खाव और आप पे खाव और मात ताग इसरलामे अब उसके बाद उसका जनम हुआ एक सेक्त की नाम का मुसल्मान पीर था राजा सिकंदर लोधी का दिल्ली का बादशा एक सिकंदर लोधी राजा हुआ है वो बैलोल लोधी का पूतर था बैलोल लोधी नाम का एक राजा हुआ है वो भी दिल्ली का बादशा था तो सिकंदर लोधी का वो धार्मिक गुरू था सिकंदर लोधी को बहुत बेंकर रोग हो गया था जलन का कहीं पर भी जंतर से, मंतर से, किसी ट्रीटिमेंट से उसको कोई रहत नहीं मिली थी तो परमात्मा कबीर जी के आसिरवाद मातर से सिकंदलोजी सुष्ट हो गया था और उसके बाद वो परमेश्वर कबीर देव जी की बहुत इज़त करता था उनको बहुत आदर देता था जो धार्मेक उसका गुरू था मुसल्मान सेक तकी वो कबीर जी से इरसा करन लगया तेरी रोजी रोटी जावगी राजा का ज़्यादा इसम प्रेव बढ़ गया वजीर और फकीर अपस मैं इरसा करें बिना रहा ना करें तो बहुत ज़्यादा इरसा करन लगया उसने सोची कबीर जी को नीचा दिखाऊँ अब किसी कबीर जी को ऐसा राजा की दरश्टी से गिरादू इसको ऐसे आवसर की खोज करने लगा एक दिन राजा सिकंदर लोधी कबीर परमेश्वर जी को साथ लेकर कासी से लोट रहे थे मनारस से दिल्ली आ रहे थे शेक्तकी भी साथ था एक दरिया पर पड़ाव डाला रात्री बिताने के लिए तो उदर से शेक्तकी ने अपना बेरुखी दिखाई राजा के परती राजा ने कारण पूछा तो उसने बता के तुने तो अब मुसलमान के छोड़कर हिंदू गुरू बना लिया सारे मुसलमानों को कह दूँगा राजा मुसलमान नहीं अब हिंदू हो गया है ये काफिर हो गया है राजा को पता था कि इसने एक बार मुसलमानों को कह दिया सब मेरे सेवी मों खो जाएंगे मेरा रज्य जावगा सब इसकी मुठी में हैं तब ही उसको साथ रखता था सिकंदर लोधी शेक तकी को इसलिए साथ रखता था कि कम से कम इसका मुठ चुप रहे ठीक रहा रहे और सब समाज मेरे साथ रहे मुसलमान राजा को बड़ी चंता हुई परमेस्वर साथ थे अलग टेंट में राजा से पूछा कि क्या कारण है टेंशन किस बात की सिकंदर लोधी ने सब कारण बता जिया सिकंदर लोधी ने कहा कि इसी स्परकारी रिसा की हुए है कबीर जी बोले मैं वापस दिला जाता हूँ अगर नहीं आप नहीं जा सकती कुछ भी हो फिर सिकंदर लोधी ने फिर कारण पूछा कि आप कैसे परसन होगे सेख तकी के मैं तब परसन होगा तूँ जिसको भगवान कहता है अल्ला कहता है कबीर को मेरे सामने कोई मुर्दा जीविट कर दे क्यांकि सिकंदर लोधी ने स्वामी रामान नन जी जो कभीर परमेसवर जी के गुरु जी थे उन्होंने कोई ऐसा अब सब्द कहージit था 민वानों के बारे में सिकंदर लोधी को रामानजी ने तो सिकंदर लोधी ने रामानजी की गरदन काट दी थी और वैसे लोगों की दृष्टी में संसार की दृष्टी में तो कबीर जी के गुरू जी थे रामा नंद लेकिन रामा नंद मानते थे कबीर जी को गुरू जी अपने हर दैसे लेकिन एक मर्यादा बनाए रखने के लिए वो गुरू जी बने हुए थे तो सिकंदर लोजी ने जब गर्दन काट दी तो कबीर परमेशवर जी ने स्वामी रामानन जिनको तुरुंच जीवित कर दिया था वो ही सिकंदर लोजी के सामने एक तो वो देखे अपने आखों के सामने बगवान की लिला और फिर अपना जलन का रोग उसका ठीक हो गया इस कारने से उतना परवावित हो गया था और सेक तकी को भी उसने आकर ये बताया था पीर जी ये तो अल्हा का रूप आए हुए मेरा दर्द ठीक हो गया, सारा रोग नाश हो गया और ऐसे ऐसे इस रामान अंजी स्वामी ने हमारे मुसल्मान धर्म के बारे में कुछ गल्ट बोला था और मैंने इसकी गर्दन काट दी, मेरे सामने जीवित करती, यह तो अल्ला का सुरूप है, यह तो खुद मालिक आए है इस चीज तो चड़ गया, इतना इरसा करन लगया तो उस दिन कहता है कि मैं जब जानू मेरे सामने कोई मुर्दा जिन्दा करे यह कबीर, नहीं तो मैं सब मुसल्मानों को कह दूँगा कि राजा काफिर हो गया सिकंदर लोधी ने कारण बताया कि सेक तकी यह कहता है, गुरुदेव, कि मेरे सामने कबीर जी कोई मुर्दा जिन्दा करे है, और नहीं तो सचमुच यह आग लगा देगा, मुझे यह चिन्दा का विश्य बन गया तब कबीर जी ने कहा कि कह दो इसको, कोई मुर्दा ले आओगा, लगा, देखते हैं बनगी बाता है, अब सेक तकी से कहा सिकंदर ने, और वो कह रहे हैं कि लाओ कोई मुर्दा उठा के, कहने लगा, मैं कहा से लाओँ ऐसे, कोई मुर्दा होगा जब देखेंगे, इतने म मालिक ने कहते हैं, कि परमात्मा से अपने बगत का दुख इतना भी नहीं देखा जाता है, एक सेकंद भी, कुछी मेंटों के बाद क्या देखते हैं, कि एक लड़का मर्या हुआ, मर्त्यू के पस्चाथ, जल परवा कर दिया गया था, अन्तिन संसकार कुछ कबीले ऐसे है वो सभा नहीं करते हैं, ना जमीन में गाडते हैं, वो जल परवा कर देते हैं, वो लड़का अपना समय पूरा करके जल परवा कर दिया था, मर्त्यू होगी थी, वो बैता हुआ आ रहा था, किसी ने बता जिया कि वो आ गया मुर्दा, वो आ गया मुर्दा, उसी समय, सब कठे होगे तो पर्मातमा ने कहा कभीर Treaty ने के सेक्त की अब तू ट्राई कर ले के दे बाद मैं नंबर बना हूए कहता है मैं भी कभीर कैजादा जानता है तो सेक्त की लगया फूू फाँ फूू उठा करने उसने सोचा मैं कर जो होता है मेरा नमबर बने जा वो दूर चलागा मुर्दा जल में बैता हुआ दरीया में काफी दूर चलागा कम से कम पानसो छासो फुट अगे को तीन चारे कड़े तब सिकंदर को कहता है सेक्ट की कि ये नूचाव है था कबीर कि किसी परकार ये जीवित हो सकता है कभी वो तो कियामत आवेगी जब होंगे कभी जी खड़े हुए और मुर्दा जैसे आगे बैकर चला गया था वो सव बहुत दूर चला गया था वहां से ऐसे हाथ किया वो मुर्दा वो सव वापस चल पड़ा अब सट्रीम में जैसे जिदर से पानी बैक कर जा रहा था वो पड़ा परमात्मा के पास और परमात्मा ने कहा है या आत्मा कभीर हुकम से इस मुर्दे में परवेश कर जहां भी है वह व आपस आजा और बहर आजा तू एक सेकिंड में उसी समय लड़का जीवित हुआ और कभीर जी के चर्णॉमा के परनाम किया बो तेल पर चीटे लगे उसके और ज़्यादा इरसाबडगी के जिने जल्म कर दिया यो तो और ज़्यादा हर देना समा गया अब उस लड़के के बारे में कहा उपस्तित लोगों ने कि कमाल कर दिया कमाल कर दिया लड़के का नाम कमाल रख दिया अब वहां से दिल्ली आगे अब सेख तकी ने सभी मुसल्मानों को इकठा किया कि भी राजा तो दर्म परवर्तित करने वाला है ऐसे ऐसे काफिर को हिंदू को साथ रखता है और कुछ करो भाया यह मुसल्मान कहने लगे बोलो पीर जी तुम जो कहोगे हम वही करेंगे कि चलो राजा के पास राजा के पास पहुँचे हजारों की संख्या में लेकर सट्राई कर दी सुने तो परदर्सन कर दिया राजा ने कारण पूछा शेक तकी ने कहा कि जिसको तु लेकर आया है कबीर को वो लड़का तो सद्मे में था और वो ऐसे जीवित होना ही था वो तो ताजा मरा हुआ था मैं दब जानो मेरी लड़की अब वो लड़की जो थी राबिया वो तीसरा जनम शेक तकी के गर पर जनम था अपने मुसल्मान रीती से लड़की का अन्तोस्टी कर रही थी ये कबर में दबा रही थी तो सिकंदर लो जी से कहा सेक तकी ने कि मैं जब जानू मेरी बेटी ने जीवित कर दे यू कभीर इजगोड मैं मान लूँगा इसको और नहीं तो हम बगावत करेंगे अब फिर टेंशन बना दी प्रमात मांतरी आमी थे वो तो सारी फड़क निकालने के लिए तो गए हुए थे कभीर जी ने पूचा प्रमेश्वर ने सिकंदर जी से कि क्या हो गया राजन कुछ मायूस नजल आ रहे हूँ राजा नसारी अपनी समस्या बताई आप कहते हैं अपने बगद का दुख बगवान देख नहीं सकता कहने लगा भी ठीक है इसको कहे दो से एक तकी को आज से तीसरे दिन वह लड़की जीवित करूँगा और आस पास डेंडोरा पिटवा जो परचार करूआ दे राजा तू ताकि कदे दस बीसा के मैं ना माना ही हूँ सारा संसार देख ले आस पास के मुना जीक राजी के को मुर्दा जीवित किया जाएगा कबीर नाम के संता रहे हैं महापुरुष पहुचे हूए है सिकंदलो जी के जलन का रोग भी उन्होंने ठीक किया क्योंकि राजा का रोग था सब को चिंता थी और वो स्वस्थ वा तो सब के खुछी सब चर्चागावी से हुए वे थे कि वो ही संता है या को ही आए जिन्होंने सिकंदलो जी का रोग नास किया कहां वो ही आए और जारों की संखा में विक्ति वाई कठे होगे उस निस्चित समय पर कबर को फड़वा दिये गया राजा वो पस्तीत है सब मुसलमान भी हिंदू भी पता नहीं कि इतने कवाई कठे होगे और लड़की का सव कबर्व के अंदर है तब परमेश्वर ने कहा कि सेक्तकी अब तू कर ले कुछसिस कदे फिर नंबर बनावा है तो और उपस्तिजन कहन लगे जी जाए सेक्तकी के पास कोई जंतर मंतर होता अपनी बेटी ने कौन मरन दे ये तो पहले ही कर लेता आप ही करो कुछ अब परमातमा ने कहा कविर जी ने के हे सेक्तकी की बेटी जीवित हो जा वा जीवित ना होई दूसरी बार फिर कहा के हे सेक्तकी की बेटी जीवित हो जा नहीं जीवित होई तो सेक्तकी न बगड़ा पाजिया ना चैपुद्धा देखो फगडा गया ढोंगी का ढोंग देखो देखो कुछ नहीं हो सकता इसे तीसरी बार परमात्मा ने फेर कहा वा नहीं जीवी तुई तब परमेश्व ने कहा कि एक तकी थोड़ी सानती रख अखोरी सानती पकड़ा गया तेरा ढोंग देखो पाखड देखो पाखड तब परमात्मा ने कहा है जीव आत्मा जहां भी है तू कबीर हुकम से वापे सारी परवेश करवेटी के स्रीर मेर बाहर आ जा दो सेकंड में सारा स्रीर कम पने लगा लड़की उठके परमात्मा की चड़नो में डंडवत प्रणाम किया बो सत्कुर्देर तब सभी ने कहा कि बाहराज ने कमाल कर दिया कमाल कर दिया लड़की का नाम कमाली रखा और अपने बेटी के रूप में रखा ऐसे ही कमाल लड़का जो पास रखा वक्ती दी अब वो लड़की जब जीवित हुई परमेस्वर ने कहा बेटी जा तेरे पिता के साथ मैं अरुदर से उसको पिछले अपने जन्मों की चेतना दे दी परमात्मा ने अपने आसिरवाद से उसकी दिवद्रिश्टी खोल दी अब उस लड़की को अप जन्म पहले तीसरा जन्म जो मेरा था उसमें मैंने इन से नाम लिया था और मैंने चार वरस बक्ती करके छोड़ दी थी उस चार वरस की मेरी बक्ती के कारण मुझे लगा तार तीसरा मुन उस जीवन तो प्राप्त हो गया लेकिन ये मेरा इतना ही जीवन था बारा वरस तक अब शेक तकी न करया था नोग बगवान को नीचा दिखाऊंगा वहाँ कोई हजारों विक्तियों ने परमातमा से उपदेश लिया उनके स्यस्पने बोलो सत्गूर देव कहते हैं सत्गूर संगत छोड़ के सत्गूर संगत छोड़ के चैलाख वरस जब कीन इंद्री करम ना मोकस हुए फिर काल के आधीन उस आत्मा का फेरुदार हुए जो भगवान के पुनर चरना मागी बोलो सत्गूर देव